उनका बताया भविश्य कभी गलत नहीं होता और फिर जब सफलता की कोई गुंजाईशी नहीं है तो फिर क्या मतलब इतनी मेनद करने से फर्क पड़ता है और वो फर्क है कोशिश का निरंतर कोशिश और अलस्य का त्याक सफलता की कुंजी है कोशिश तो करनी ही होगी कर्म तो करना पड़ेगा भगवान कृष्ण ने भी कहा है कर्मन्ने वादिकार अस्ते मा फलेशु गदाचना मा कर्म फलहेतु रुप्भु मा ते संगोस्त्व कर्मनी यानि अपने धर्म का पालंग करनी के लिए कर्म करो फल पर नजर रखकर कर्मना करो क्योंकि फल पाना तुम्हारे हाथ में नहीं है तुम्हारे अधिकार में तो केवल कर्म करना ही है लेकिन अगर कर्म ही छोड़ दोगे तो सफलता कैसे मिलेगी बाबू वो भविश्यवानी सुनकर तुम्हारा दिल डोल गया है डर गए हो तुम इसलिए तुम कर्म करने से भाग रहे हो लेकिन अब भी कुछ नहीं पिगड़ा है हमारा भविश्य जितना हाथों की रेखाओं पर निर्भर करता है उससे कही ज्यादा हाथ की कलाई पर निर्भर करता है निरंतर अभ्यास से हम ना सिर्फ अपनी हाथ की रेखाओं को बल्कि अपनी जिन्दगी की दशा और दिशा को भी पदल सकते हैं साही बाबा, जिस तरह आप ग्यानी हैं, आपने बिना मेरे बताई ही वजा जान ली, उसी तरह अभियंकर गुरु जी भी ग्यानी है उनका कहा हमेशा सच होता है और इस बार भी होगा ना ये मेरा डर है, ना कर्म से पलायन बल्कि मैंने अपनी नियती स्विकार ली है मुझे तो ये परिक्षा की सारी गतिविदी ही क्लेश दायक लग रही है मैं ये तो नहीं कह रहा कि मैं पढ़ाई छोड़ दूँगा मैं सिफ ये कह रहा हूँ कि इस साल नहीं अगली साल परिक्षा में बैठूँगा और सफल भी होँगा ठीक है छोड़ दो इस विशे को फिलहाले काम करोगे मेरे लिए बाहर धुनी के लिए कुछ लकडिया रखी है उन में से सबसे मोटी लकडी तुम्हें जो लगे उसे लिया पिंदुलकर जी आप निराश मत होईए आपके बेटे में आत्मविश्वास की कमी है वो बहुत जल्द डर जाता है कोशिश छोड़ देता है उसके मन में वो भविश्यवानी बैठ गई है उसे बाहर निकालने की जरुरत है शरद्धा और सबुरी रखिए राम जी सब ठीक करेंगे चिंपावा बाबू अगर इस लकड़ी से मुझे मूर्ती बनानी है तो क्या करना हूँ इसे छेनी हथोड़ी से छीलना होगा आकार देना होगा लेकिन इसका मेरी परिक्षा से क्या संबन्द समझ लो ये लकड़ी हम है और छेनी हथोड़ा वो परिक्षा है तुम ये बताओ जो इंतिहानों से भागेगा वो अपनी जीवन को आकार कैसे दे सकेगा तुम परिक्षा दोगे बापों और तुम्हारा मन भी तुम्हारे इस फैसले में साथ देगा और मैं तुम्हारा खोया हुआ आत्मविश्वास वापस पाने में तुम्हारी मदद करूगा तेंदुलकरजी आप सब धर्मशाला चाकर विश्राम कीजिए और शाम को बापू को अखेले पार का माई भीज़ दीजिए गा चो आग्या बाबा चलता हूँ आप अपना समय बर्बाद कर रहे हैं आप चाहे कुछ भी कर लीजिए पर सच ये है कि मेरा सफल होना नामुम्किन क्या मुंकिन क्या ना मुंकिन अल्ला माले बाबा अमबा तुम्हारे दादा तुम्हारी भलाई ही चाते है उन पे भरूसा रखो अगर वो हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे तो अपने आप तो सब कुछ ठीक नहीं होने वाला पहल तो हमें ही करनी होगी ना होसला रख जल्दी सब कुछ ठीक हो जाएगा नई वही नी हो गया अब और ने मुझे उस नर्क में वापस नहीं जाना है अमबा हम सब ऐसे ही थोड़ी तुझे वहाँ भेज देंगे देखो जब तक उस नर्क को हम स्वर्क नहीं बना देते हैं जब तक श्रीरंग भावजी अपनी भूल सुईकार कर अपने में बदलाव नहीं ले आते तुम यही रहोगी और फिर हम सब भी तो यही चाहते हैं ना कि तुम्हारे पे ग्रियस्ति हम सब की तरह खुशाल हो तेरे दादा सही कह रहे हैं अंबा तेरी यहां रहने से हमें कोई समस्या ने यह लेकिन दम्यंती यह दिखाओ अनंदी थोड़ा पानी दो थो इतनी बार का आयके संबाल कर काम किया करूँ ताई आप रहने दीजे मैं बना लेती हूँ पर तु अकेली कैसे मैं कर लूँगी ताई आप जाहिए हाँ सुन बाई तुम उठो आनंदी बना लेगे एक काम तो ठीक से कर लिया कर अब इसका बहाना करके हमें भूका मत मर चल जली लिभाकरी बना अम्ला का अम्ला का अम्ला का त्रेंबक चिंता मनी खाना खाने के बाद हम मिलते हैं कुछ जरूरी बात करनी है जी बाबा तुम्हारी आई की इच्छा के मताबिक सुन बायू के लिए ये हार लाया हूँ पर बाबा आपने तो ये जिम्मेदारी मुझे सौबी थी फिर आप ये क्यूँ अम्बा के इस तरह बापिस आने से किसी को अपनी सुद्र नहीं है तुम्हें कहा जरूर था पर अन्तु तुम भी दुखी थे और ये हार लाना भी जरूरी था क्योंकि तुम्हारी आई का आदेश जो था इसलिए मैंने सोचा मैं खुदी ले आता हूँ आधी रात्य बाद गुरू पुश्य का महूरत शुरू होने वाला है तब ये हार सुनभाईयों को दे देना लेकिन बाबा अम्बा के साथ चुह आए उसके बाद ये अम्बा के चिंता मुझे भी है बेटी है वो मेरी उसके जजबातों को अच्छी तरह से सबस्टा हूँ मैं इसलिए तो उसके सामने नहीं दिया मगर मेरी बेटी की ग्रस्ती में आज संकट है इसलिए बहुँओं के साथ अन्याय तो नहीं होने दे सकता संही बाब ये शुचचब के सहे बाद दे परेटी है वेःगार्व के बाद दो मेरी साइब बेटी है बाद बाद के सी बादाब। साइब बाद बाद शुचचचचचचचचचचच अन्या तो शाम से आधी रात हो गई है। रप्या करके आप मुझे बताएंगे कि आपने मुझे यहां क्यों बुलाया है। अब बताने का समय आ गया है। तुम्हें एक छोटा सा काम करना है बाबू। क्या? मुझे तो लगा आपने मुझे यहां मेरी मदद करने के लिए बुलाया है। उल्टा आप मुझे से ही काम करवा रहे हैं। क्या है ठीक है बताएंगे। काम मुश्किल नहीं है और इस काम से तुम्हारी मदद ही होगी। तुम्हारा डर चला जाएगा। तुम्हारा खोया हुआ आत्मविश्वास वापस आ जाएगा। और तुम परिक्षा देने से भी नहीं डरोगे। ऐसा कौन सा काम है। यह सिक्का तुम्हें अभी जाकर घंडोबाजी के मंदिर में रखकर वापस आना होगा। अभी। हाँ, कोई परेशान ही। साइं बाबा, बाहर बहुत अंधेरा है। उपर से मैं शेडी को अच्छे से जानता भी नहीं। कहीं भटक गया तो। घर्मशाला के पास ही है। और तुम्हें उधर का रास्ता तो पता है। फिर कैसे बटक जाओगे। कितना अधेरा है बाहर। रास्ता भी सूनसान ही होगा। कहीं रास्ते में चोड आकु हुए तो। डरो मत बभू, जाओ। ये सिक्का जैसे ही तुम रखकर आओगे। तुम्हारा मन परिक्षा के लिए अपने आप तयार हो जाएगा। बस एक बार कोशिश करो। ठीक है साही बाबा। मैं कोशिश करता हूँ। मन में साई के क्या है। काने जान गाए। Ong, sayo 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 ong झाल झाल वखाण वाखार ऑखाण कि इतनी बार कई अब इसका बहाना करके हमें भूका मत मर चल जली लिभाकरी बना अनन्दी वहिनी और दम्यन्दी वहिनी भी पराय घर से आईए फिर भी उने इस घर में भरपूर प्यार और सम्मान मिलता है हाई बाबा का स्ने मिलता है पती का प्रेम मिलता है मेरे इससे मैसा क्यों नहीं हर घर मेरे माई के जैसा क्यों नहीं होता एक बेटी के रूप में जो प्यार मुझे मिला बहो के रूप में क्यों नहीं मिला इतनी राद को को जागरे? बाबा खुच जाकर ले आये हैं यहार, सुन्दर है ना? बहुत सुन्दर है, लेकिन इसके क्या जरुरत थी? यह सवाल तुम आई बाबा से पूछो तो बहतर ताई, मैं कैसी लग रही हूँ? तुम कैसी लग रही है? यह तो त्रमबक के चहरे की चमक ही बता रही है साई बाबा, साई बाबा, मुझसे नहीं हो पाएगा मैंने कोशिश की जाने की और मुझसे नहीं हो पाया इतनी राग वो अकेले जाना मेरे बसका नहीं कोई बात नहीं बाबम, इस बार मैं तुम्हारे पीछे चलूँगा तुम आगे आगे बढ़ना, घंडोबाजी के मंदिर में जाना, और सिक्का रखकर वापस आ जाना मैं तुम्हारे पीछे रहूंगा लेकिन एक शर्त है मेरी, पीछे मूड कर नहीं देखोगे तुम आपको डर नहीं लगेगा शिरीडी घर है मेरा, और अपने घर में कोई टरता है, अब चलो दरो मत बबु, बढ़ते रहूं, मैं पीछे हूं तेरी महिमा मेरे साई, कान जान पाया सायों, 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 सायों दर्मत बाबू, तुँ अकेला नहीं है, साई बाबा तेरे साथ है, आगे बढ़ते रहना देक्षण भजता है मन साई बारं बार, बाबा का मेरे नाम जो स्मर ले तर ले ये संसार साई और शायो, साई ओ, साई ले ये, साई ओ... कि मैंने कर दिया अब अंदर चल कर साइं का इंतिजार अब तो मेरे पीछे थे ना फिर मुझसे पहले यहां कैसे आ गए मैं तुम्हारे पीछे ही था बाबू बस द्वार का माई के द्वार पर रुप गया था लेकिन आपने तो कहा था तुम्हें समझा ना था जब तुम्हें लगा था कि तुम अकेले हो तो डर के कारण भय के कारण अपना काम नहीं कर पाए लेकिन जब तुम्हें लगा कि कोई साथ है तो तुमने काम पूरा कर लिया हाला कि अब भी तुमने अकेले ही किया है अंतर सिर्फ इतना था कि तुम्हारा डर खत्म हो गया था इसलिए तुम कर पाए बाबु, जिस तरह मेरे साथ होने के एहसास और इस विश्वास के बलबुते पर तुमने काम किया ऐसा ही विश्वास अपने रामजी पर रखो वो तुम्हारी परिक्षा का डर भी खत्म कर देंगे और तुम जरूर सफल होगे आप पर भरोसा करके गया था मैं और आपने अगर रास्ते में मुझे कुछ हो जाता तो कुछ हुआ? नहीं न, सही सलामत हो ना अंधेरा कुछ बिगाड़ पाया तुम्हारा ना ही जंगली जानवर सोचो बबो सिर्फ मेरे साथ होने के विश्वास ने तुम्हें अपने डर से लड़ने की शक्ती थी जो काम तुम्हें सौपा गया था वो कठिन नहीं था तुम्हारे डर ने उसे कठिन बना दिया था जबकि वास्तविक्ता ये है कि तुम प्रतिभाशाली हो मेधावी हो और सबसे अधिक तुम महनती हो परिक्षा की अच्छे से तैयारी भी की है तुमने परिणाम के डर को छोड़कर अगर परिक्षा दो तो मुझे विश्वास है सफलता तुम्हारे कदम चुमेगी बाबो लेकिन ने डरता का सफलता से क्या संबंद समझता हूँ ए देवा यह क्या हो रहा है मुझे क्या मुझे जलन हो रही है इर्शा हो रही है वह भी अपने घरवालों से नहीं चिंतामनी दादा त्रहिंबग दादा मेरे सगे भाई है उनके क्रियसी से मुझे जलन कैसे हो सकती है उनके सुपकों मैं हजर कैसे लगा सकती हूँ नहीं यह गलत है यह पाप है क्या तुम्हें इसमें आटा दिख रहा है जी बाबा क्या इस आटे से रोटियां बना सकते हैं ध्यान से देखो और बताओ इसमें तो अशुद्धियां है लेकिन इसका मेरी समस्या से क्या लेना देना तुम यह बताओ कि इसे खाने लायर बनाने के लिए हमें क्या करना होगा चलनी से चालना होगा अब यह खाने लायक है जी साइं लेकिन इसका मेरी परिक्षा से या मेरे डर से क्या सम्बंद बाबू यह आटा तुम्हारे ग्यान तुम्हारे हुनर तुम्हारी मेहनत की तरह है और यह अशुथियां क्रोथ, इर्शा, दर जैसे बुरे विचार है जब तक यह आटा और अशुथियां साथ साथ हैं तब तक यह किसी लायक नहीं है इसलिए इने चान कर अलग करना पड़ता है हमें भी यही काम लगातार करना चाहिए अपने मन से अशुथियों को चान कर अलग करने का काम ताकि मालिक ने हमें जो भी गाबिलियत वक्षी है हम उनका लाब उठा सके हमें जो वक्षी है वहीनी यह चोट कैसे लगी? रोज की तरह फूल लेने गई थी मेरे लिए पैर टूटू हुई टहनी पर पड़ गया लकडी नोके ली थी पैर में गुज गई कितनी दफ़ा इससे कहा है कि यह फूल फूल जरूरी नहीं है लेकिन यह है कि सुनती ही नहीं पून बहुत बहर है आनंदी जल्दी से गरम हल्दी का लेप लगाना होगा इस चोट पर वरना यह घाओ जखम बन जाएगा आई मैं अभी लेप बना कि लाती हूँ आई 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 बहुत ठंडी दग रही है जईदी से तयार कर दू ना दमन्ती तुम बच्चो को तयार कर दो ले पंबा ले आएगी अब ऐसे भी आज रसोई भी तुम्हें भी बनानी होगी आनन्दी की जो हालत है वो आज कुछ नहीं कर पाएगी हाँ आँ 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 आदा बिल्कुल ठीक कह रहे है एक अगेली दम्यंती भई नहीं क्या क्या काम करेंगी तुम ऐसे भी खाली बैठी हो अब जाओ जल्दी से लेप लेकर आओ चलो बच ऐसे कैसे दादा ने कह दिया कि खाली बैठी हो बेटी माई के आके आरभ नहीं करेगी तो कहा करेगी करेगी माई करेगी प्रणाम साही राम जी भला करें आप कहीं जा रहे हैं किसी को उदी की जरूरत है दाद्या बही देने जा रहा हूं साही बाबा इतनी सुभव सुभव जाएने की क्या ज़रूरत है बीती रात आप सोई भी नहीं अभी आराम कर लीजिये थोड़ी देर बाद जाएंगे तो कुछ बिगड़ नहीं जाएगा बाबू दुसरों के दुखदर्द के आगे साही को अपनी सुधनी रहती है ये तुम आज देख रहे हो हम बर्सों से देखते आ रहे हैं लेकिन साही मैं बाबू की बाद से सहमत हूँ आप आराम करिये उधी जिसे भी देनी है आप उसका नाम बता दीजिये मैं दे आता हूँ इंसान अपना अधिकार जताना तो जानता है पर अधिकार के साथ हने वाली जिम्मेदारी को उठाना नहीं चाहता इंतलब? बाबू, मैं एक बैरागी हूँ विख्या मांगना मेरा अधिकार है और मैं रोज हक से मांगता हूँ और श्रीडिवासी मुझे कभी निराश नहीं करते लेकिन बदले में मेरी कुछ जिम्मेदारियां है जिनसे मैं मूह नहीं मूर सकता मेरी जिम्मेदारी मुझे को निभानी है मुझे भी अपनी जिम्मेदारी निभानी होगी मैं भी चलता हूँ रिक्ष्या के लिए तयार होना है जलन हो रही होगी न? अगर ठीक होना है तो थोड़ा दर्थ उसे न पड़ेगा बच्चों को तयार कर दिया है मैंने वो नाष्टा बनने में थोड़ी देर हो जाएगी तुम आराम से अपना काम करो एक दिन खेद देर से गया तो कुछ भी गड़ नहीं जाएगा वो पानी भी खतम हो गया है वोई पर जाकर पानी भर के लाना होगा रोज आनंदी पानी भर कर लाती है लेकिन आज तो वो दम्यंती तुम नाष्टे की तयारी करो पानी अंबा ले आएगे जी आई लेकिन आई अगर मैं बाहर गए तो मुझे देखे लोग दादादा के बाते बनाएंगे तुमबा दादा है ना बोले आएंगे अंबा आनंदी को ऐसी हालत में छोड़कर तुमबा कैसे जा पाएगा भाबा हम सब यहां है ना हम सब के होने और तुमबक के होने में फर्क है अंबा पद्दी के साथ होने से पत्नी को जो सुकून मिलता है वो किसी और के साथ होने में थोड़ी ना मिलेगा तुमबा आज तुव खाल मच्चा मैं और चिंतमनी खेच संभाल लेंगे अंबा तुझा पानी लेका रहा और बेटा बहु को अंदर ले चलो आजाओ आरम से देखने में तो अच्छी भली दिखती है फिर भी इसके पती ने इसको निकाल दिया ऐसी क्या कमी रह गई होगी इसमें ये कुलकनी सरकार की बहुत तो नहीं है ऐसी दक्यान उसी बाते मेरे सामने मत किया करुशा ये बिचारी औरते पती के हर जुम सहती है उसका घर संभाल दिये उसके परिवार को अपनाती है और फिर अगर कोई उच नीच हो जाए तो नाम तो इन बिचारी औरतों काई खराब होता है ये पहली औरत है जिसने मुझे समझा है लेकिन सरकार की सुनबाई मेरी इतनी तरददारी क्यों कर रही है मुझे पता है आप दोनों मेरे ही बार में बात कर रही थी और मच्छी में चारा निगल लिया माफ करो अंबा मारने वाले का हाथ पकड़ सकते हैं बोलने वाले की जबान तो नहीं पकड़ सकते हैं यान पर जाहिल लोग तो हमेशा औरतों को ही जिम्मेदार ठहराते हैं लेकिन मैं नए जमाने की पड़ी लिकिया औरत हूँ मेरी सोच अलगे लेकिन क्या सब मुझे भी दोशी समझ रहे हैं अंबा अब अगर तुमारे घरवाले ही तुम्हें बोज समझते हैं तो बाकी लोग तो बाते करेंगे ही ना बोज नहीं नहीं मेरे घरवाले मुझे बोज नहीं समझते हैं बिल्कुल भी नहीं बाब जिस घर की बेटी के साथ इतना बुरा हुआ हो इतने जुल्म हुए हो उसके साथ सहानुबुती रखनी चाहिए ना उसे घर में बिठा के धाडस बढ़ाना चाहिए सहानुबुती तो है सबको सहानुबुती होती तो क्या तुम्हें घर से बाहर बेचते हैं ताके लोग बाते करें तुम्हें ताने मारें नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है वो तो आनन्दी बहीनी को चोट लगी थी इसलिए उस आनन्दी के बारे में तो मुझे कोई बात ही नहीं छेटनी है तुम्हें क्या लगता है अंबा तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ वो सबको केसे पता चला आनन्दी है इसकी जड़ वही बता रहे थी सबको के लो आ गई हमारी ननन्द हमारे चाती पर मुंग दलने अब जब वो खुद तुम्हें गलत समझती है तो बाके लोग तो समझेंगे न हाँ दीदी वो आनन्दी उस दिन हम सबसे कह रहे थी एक हम है जो आदर्श बहु की जैसे अपनी ग्रिहस्ती संभालते आये लेकिन एक मेरी ननन्द है जिससे अपना परिवार भी संभालानी क्या इसमें हमारी क्या गलती गलती उसकी लेकिन जेलना हमें पड़ेगा कतनी से अधिक करनी बोलती है कैसे होते जस्वी अंतर यामी है आप तो आपको तो पता ही होगा मैं कैसी हूँ और ये भी पता होगा कि कोई अगर मेरी बात काटे या मेरे काम के बीच टांग अड़ा है तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता गोदावरी जी के घर से भिक्षा ली है मैंने इसलिए मेरा फर्ज बनता है उनके घर के किसी भी सदस्य को राह भटकने से रोकना अमबा कोई क्या कहता है उस पर विश्वास मत करो यहां तक कि मुझे पर भी नहीं अपने परिवार के सदस्यों की आखो में देखो जो तुम्हें देखने की जरूरत है दिख जाएगा पहली बार सच कह रहे है यह आखे खोलो अमबा तभी तुम्हारा परिवार तुमसे अधिक महत्व उनकी भूहों को देता है तुम्हें तो विदा कर चुके थे बोलो अब यहां तुम्हारे फिकर किसी को नहीं है यह सच जब तुम्हें पता चलेगा तब तुम्हें हैसास होगा कि मैं सच कह रही थी यह नहीं चलो शाह अमबा मैं भी उस तरब जा रहा हूँ तुम्हारी मदद कर देता हूँ चलो खुलकरनी सरकार की बहुपर रत्ती भर भी यकिन नहीं है मुझे लेकिन सच यह भी तो है कि केवल लिक वही है जिसने मेरी दुरदर्शा समझी यह सथ सहानूबू दे जाता है अमबा अगर तुम्हारे आई बाबा को तुमसे लगाव नहीं होता तो क्या वो तुम्हारा स्वागत करते और रही बात काम करने की तो घर में जब चार लोग साथ रहते हैं काम तो बाटते ही हैं और बाटना भी चाहिए और अगर जाने अंजाने कोई कुछ कहते तो उसे नजर अंदास करना भी सीखना चाहिए शायदा ठीक है रेसाई अर असल हाली में मुझे इतनी यातना ही दी गई इस असुराल में इतना तनाव दिया गया कि छोटी छोटी बाते भी मुझे लग जाती है और कोई जर्ण से भी सहानुबूती दिखा दे न तो मैं तुरान पिखल जाती हो जागरू करहो अंबा विचार आएंगे आने तो लेकिन जीन विचारों से मन में मैल जमे उन्हें त्याग ना भी सीखो वैसे मैंने आनंदी को एक जिम्मेदारी दी थी क्या उसने तुमसे इस बारे में कुछ कहा था अंबा सुनो साई ने मुझे एक जिम्मेदारी दी है जब मैं पानी भरने जाती हूँ तब मैं वो जिम्मेदारी पूरी करती हूँ लेकिन आज मैं नहीं जा पाऊंगी तो तुम मेरे ले वो काम कर दोगी क्या काम? उस मटके में आउशदी रखी है उसे चीकों के बाग के पास वाले तलाब में टाल देना हम शुक्रिया एक काम खतम उने से पहले दूसरा काम पकड़ा देते हैं हाँ वाइनी ने कहा तो था लेकिन मैं दवाई लेना भूल गई कोई बात नहीं मैं तुम्हें भी दवाई दे देता हूँ तुम पानी में उतर कर उसे डाल देना इसमें उतर के? ये तो बहुत गंद है अगर पानी में गई तुम बिवार बढ़ जाओंगी नहीं साइब माफ कर दीजे मुझसे नहीं होगा लेकिन आनंदी ने क्रम न तूटने का वादा किया था मुझे पहली बहुत देर हो चुकी ये पानी लेके जाने में मैं दम्यंती वहीनी कुछ नाश्ता बनाना है वो मेरी रहा देख रहे होंगी कल आनंदी वहीनी आके डाल देंगी मैं भी चलती हूँ अंबाग जब तक अपने हाथों से गंदेगी दूर करने का चसबा नहीं रखोगी घर कभी साफ नहीं होगा मैं कुछ समझी नहीं साई एक दिन समझ जाओगे फिलहल मेरा एक दूसरा काम है जिसमें तुम्हें परेशाने नहीं होगी तुम इसे पानी में मिलाकर आनंदी को दे देना और उसके घाव पर निम के पत्ते पीस कर लगाते ना उसे फॉरान आराम मिलेगा यह लाए मैं चलते हूं ससर जी आप तो उर्ती चिडिया के पर गिनने का दावा करते थी मेरे चेहरे के इस मुस्कान से कैसे नहीं समझे आपने जो मुझे चुनौती दी थी इसको जीतने के काफी करीब पहुच चकी हूं मैं हर्योम हर्योम अधजल गगरी चलकत जाए बहुत केवल बिज बूने से कुछ नहीं होता बिज बूएं फिर फसल आए उसकी कटाई हो तब आदमी को जश्न बनाना चाहिए क्या लगता है तुम्हें कि वो फकीर तुम्हें जीतने देगा हाँ सरकार सही कह रहे हैं अरे उस फकीर ने तो आज तक सरकार को नहीं जीतने दिया फिर आप किस केट क्यों मुली हैं क्यों सरकार आप में और मुझ में एक मामूली सा अंतर है ससुर्जी अब किनारे पे खड़े रहकर मोती की लालसा करते हैं जब की मोती उसे ही मिलता है जो गेहरे समुन्दर में उतरता है अब साहिल पे रहने वालों को तो समुन्दर का कूडा करकठी मिलेगा ना जब कि मैंने कहरे समुन्दर में छलांग लगा दिया ससुर्जी तुम्हारे आत्मविश्वास की अती तुम्हें कई ले न डुबे बहूं नई ससुर्जी इस बार वह पकीर क्यों हारेगा जानते हैं क्योंकि उसका सामना मुझसे हो रहा है एक औरत से सामना हो रहा है उसका और एक औरत ही दूसरे घर की औरत की कमजोरिया उस पकीर से बहतर समझ सकती है मेरा दावा है ससुर जी अब की बार पसल कटाई से पहले उस जोशी का घर कटेगा हाँ, अब उन्हें पसल से मुनाफाता जरूर मिलेगा लेकिन उसी मुनाफे से भाईयों के रिष्टे को जो नुकसान पहुचेगा उसकी कलपना कोई नहीं कर सकता साहीं बाबा? बाबू, तुम यहां? परिक्षा देने जा रहा हूँ आपकी बास सुनकर मैंने ये फैसला किया है कि नतीजा चाहे जो भी हो लेकिन मैं कोशिश तो जरूर करूँगा शाबभाश ऐसा ही खुद पे फरोसा पनाया रखना तुम्हारी मेहनत रंग लाएगी कोशिश तो कल रात से बहुत कर रहा हूँ बाबा पर मैंने एक फर्क महसूस किया है जब आप साथ में होते हैं तो सब सही होता है पर आपके जाते ही दर लगने लगता है आत्म विश्वास तगमगाने लगता है जानते हो बाबू जिवन में हम कभी अकेले नहीं होते कोई हमेशा हमारे साथ होता है और वो है हमारा इश्वर इसलिए श्रथा और सबुरी रखकर परिक्षा देने जाओ जब तुम्हारा आत्म विश्वास तकमगाने लगे डर सताने लगे तो मन से अपने इश्वर को याद करना वो खुद वहाँ आकर तुम्हारा डर मिटा देंगे एक बार फिर से शुक्रिया साही बाबा अच्छा चलता हूं राम जी भला करें तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ वो सब को केसे पता चला आनन्दी है इसकी जड़ अब जब वो खुद तुम्हें गलत समझती है तो बाके लोग तो समझेंगे न कोई क्या कहता है उस पर विश्वास मत कर जागरु क्रहवांबा विचार आएंगे आने तो लेकिन जिन विचारों से मन में महल जबे उन्हें त्यागना भी सीखो अब भी जैलन हो रही है नहीं फिर भी आज तुम कोई काम ने करोगी ठीक अब जैलो अब जैलो अब जैलो दादा साही ने ये उदी दिये पानी में घोल के भाईनी को देने के लिए का है ठीक है लाओ अब दादा और साही ने नीम के पत्तेों का लेब भी लगाने के लिए तो नीम के पत्ते भी ले आओ ना तुम मुझे नहीं पता नीम का पेड का है ढूड़ूगी तो और देर हो जाएगी आप जाके ले आईए ना तुम भी नामबा ठीक है मैं ले आता हूँ तुम ये पीलो मैं भी आता हूँ अमबा इसे रस्वे में रख दूगी दो पल सुपुन से बैठने देंगी आप उझे सुवे से काम पर लगा रख है मैंने कुछ गलत कह दिया क्या ताई मैं खुद हैरान हूँ अमबा इसा केसे कह सकती है मताने क्या चल रहा है उसके मन में मैंने खुद को एक मेने से बन कर रखा मैंने खुद को एक मेने से बन कर रखा ताकि मैं परिशागी बहुत अच्छे से तैयारी कर सकूँ लगता है इन सबने अच्छे तैयारी की पता नहीं मेरा क्या होगा क्या होगा बाबा? डर लग रहा है बाबा साइं बाबा ने कहा था डरना मत इश्वर पे भरोसा करना लेकिन बाबा कहना आसान होता है जिस पर बीठती है वो जानता है जाद करो उस रात उन्होंने तुम्हें खंडोबा मंदिर भेजा था तब भी कहा था ना कि डरने की कोई बात नहीं है और सच में तुम्हारे साथ कुछ नहीं हुआ था बाबा उस रात मेरी किसमत अच्छी थी लेकिन ये परिक्षा है इसमें प्रश्न पत्र आते हैं जिनका जवाब लिखना होता है और उसके लिए पढ़ाई करनी पड़ती है बाबा इस परिक्षा में अच्छे अच्छे विध्यार्थी तयारी करके भी असफल हो जाते हैं सारे परिक्षार्थे अंदर आ जाईए परिक्षा का समय हो गया बाबो खब राव मन हम सर्फ इतना चाहते हैं कि तुम परिक्षा दो परिणाम की चिंता मत करो परिणाम कुछ भी हो अच्छा या बुरा तुम पर कोई दबाव नहीं है हम हमेश्य तुमारे साथ हैं तुमारे वर्ष में किवल प्रियास करना है और वो पुरे मन से करो पिठाई बात याद रखना साई बाबा कभी किसी को जूटी उम्मीद नहीं देते कभी किसी को गलत मार्ग नहीं दिखाते उनका कहा कभी गलत नहीं होता इसलिए तुमने जो परिश्ट्रम किया है जो मेहनत किया है उस पर विश्वास रखो और साई बाबा पर भी सब अच्चा ही होगा जाओ ओम साई राम ओम साई राम ओम साई राम प्रणाम साई राम जी भला करें आज तुम सुबह सुबह आ गई? जी साइं रमभाद? जी साइं रात्या? तुम दोरनों सुबह ऐसे लगे हो काम में? लाओ मैं भी तुम्हारी मदद कर देता हूँ नई साइं आपको सबकी फिकर हैती है सिवाए अपने अब भी आप कोई काम ने करेंगे सिवा राम करेंगे तुम कहती तो सही हो लेकिन ये भी सही है कि सभी को गंदगी साफ करनी चाहिए चाहे घर की हो या मन की दो मुझे दो जाग मुझे भी कुछ करना जाहिए बार्टन हो गेती हुमे करें वेकि बार्टन शुटरो यो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो सब पढ़ा था मैंने मगर कुछ भी याद नहीं आ रहा है साई के इतना सब कुछ करने के बाद भी ऐसा कैसे हो सकता है कहीं अभी अंकर गुरू जी की भविश्यवाणी सच साबित तो नहीं हो रही ए भगवाल अब मैं क्या दो रहूं साई मेरी मदद करिये साई मेरे साई